पुलिस एक आरोपी को चौकिल आकर पुंच्टाश कर रही है जबकि दूसरा आरोपी येक जनरायन यादाव फरार बताया जाता है जिसकी पुलिस तलास कर रही है इस मामले में अवैध बिजली चोरी करने पर पाये जाने पर विद्धुद चोरी का प्रकरन तयार कर एवं कारेस्थल पर विवाद करने के कारण संबंदित के विरुद फायार दरज कराई गई विद्धुद विभा कारेपालन अभियंता शुशील कुमार ने सभी अवैध कनेक्शन धारियों को जानकारी दी कि विद्धुद कनेक्शन लेकर ही बिजली का उपयोग करें नहीं तो उनके विरुद धन्यमानुसार नयायलीन कारवाई की जाएगी कराया उनने लिखित में आवेन पत्र दिया उसके आवेन पत्रपड से पुलिस के दार प्रक्रण पंजीवद कर लिया गया जिसमें धारा 353, 341, 294, 506 के दार प्रक्रण पंजीवद किया गया चाल लोग को इसमें आरूपी बना जिसमें एक पूर्व सरवर्ण पिये और बांकी की लोग है इसमें जो प्लिस के दारा भी मामला दर्जी करके इसमें विवेशना की जा रही है आवस्तर कर रही की जा रही है कुछ बिवाद हुआ था मैं बताया आपको कि एक तो सियम उल्लान की सिकाइट बंद कराने गए थे साथ में बिल पैंडिंग का मामला था जिसका भुक्तान कराने का प्रयास कर रहे तो उस बात पर समा बिवाद हुआ जिससे उनको वहां पर रोक लिया वाने नहीं दे रहे थे पुलिस गई थी मौके पर पुलिस ने जाकर मामले को सौट आउट करा दिया फिर फर्यादियों ने जब पुलिस पर शिकायत की तो उन्हाने पिप्टना बंदू बंदू की बात नहीं आए फिर भी अगर इन्वस्टिकेसर में कुछ ऐसी तथ आते हैं तो पुलिस उस प्रेनिमिल